कोरियन ग्लास स्किन पाना चाहते हैं तो देखिए ये वाला जो डीआईवाई है वो आप ही के लिए है। मैंने एक बार लगाया और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला। मात्र दस रुपए की चीज़ से आपको ये निखार मिलने वाला है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। साथ ही साथ वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पर लेनी है वो है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी पाउडर। उसके बाद जो अगली चीज़ आपको इसमें मिलानी है वो है हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच। जितनी आपने मुल्तानी मिट्टी पाउडर ली है उतना ही क्वांटिटी में आपको यहाँ पर बेसन मिलाना है। अब आपको इसे मिलाना है आधा छोटा चम्मच हनी यानी कि शहद। अब इसमें आप मिलाइए एक छोटा सा चम्मच नारियल के तेल का। अब रोज़ वाटर मिला करके आपको एक पैक लाइक कंसिस्टेंसी में इसको तैयार कर लेना है। धीरे धीरे ही करके मिलाइए ताकि ये जो पैक है ज़्यादा पतला ना हो और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो परफेक्ट कंसिस्टेंसी के लिए धीरे धीरे करके ही आप इसमें रोज़ वाटर मिलाइए। दोस्तों, जो नारियल का तेल हमने इसमें मिलाया वो आपको ज़रूर मिलाना है, जिससे कि आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट बनी रहेगी, मुलायम बनी रहेगी। समय से पहले आपकी स्किन पर झुर्रियाँ, फाइन लाइंस, रिंकल्स नहीं आएंगे। देखिए, खूब अच्छी तरीके से आपको मिला लेना है, कोई लम्स वगैरह इसमें नहीं होना चाहिए। अब ये हमारा पैक बन करके हो गया है बिल्कुल तैयार। बस अब आपको इस पैक को लेना है, पूरे चेहरे पर, गर्दन पर इस पैक को लगा लेना है। अगर पैक बच जाए तो आप अपने हाथों पैरों पर भी इसको लगा सकते हैं। दोस्तों, जब तक मैं इस पैक को अपने चेहरे पर लगा रही हूँ तब तक आप मुझे बताइए कि आप मेरी इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं। कमेंट करके बताइएगा आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगली वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको thanks कह सकूँ। मेरा पिछला thanks जाता है रेवती पाटिल जी को, जो कि पुणे से है। इस पैक को आपको जो है दोस्तों हफ्ते में एक से दो बार लगाना है, जिससे कि आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा ना कि आप देख कर चौंक जाएंगे। जो ठंड के मौसम में हमारे फेस पर एक कालापन सा आ जाता है, डलनेस सा आ जाता है, वो भी बिल्कुल दूर हो जाएगा। अपने फेस के साथ साथ अच्छे से आपको इसे अपनी गर्दन पे भी लगा लेना है। गर्दन को मिस बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अब बस दोस्तों इस पैक को लगा कर रखिए दस मिनट, उसके बाद वॉश कर लीजिए। पूरा हंड्रेड परसेंट आपको ड्राई नहीं करना है, एट्टी परसेंट ही ड्राई हो उतना आपको रखना है, उसके बाद आपको निकाल देना है। और ये देखिए रिजल्ट बिल्कुल आपके सामने है। तो दोस्तों मेरे कहने से आप भी मेरी सिंपल सी रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेमेडी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। वीडियो यदि आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।